मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में हिंदू संगठन की रैली पर पत्राव की खबर मिली। घटना इंदौर जिले के गौतमपुरा के समीप स्थित ग्राम चांदन खेडी में हुई है। यहां मंगलवार दोपहर एक बजे हिंदू संगठन अयोध्य के राम मंदर के लिए धन संग्रह करने रैली निकाली जा रही थी। इसी दोरान एक विशेश समुदाय के लोगों ने पत्थर पैंकने शुरू कर दिये। गौर तलब है कि इसी तरह की घटना 25 दिसंबर शुक्रवार को उर्जैन में सामने आई थी। वहां भी बिगंबाक शेत्र में राम मंदर निर्मान को लेकर धन संग्रह करने के लिए निकले हिंदू वादी कार्यकरताओं की रैली पर पत्थराव और गाडियों में तोड़ फोड़ की गई थी। जिसके बदला लेने के लिए हिंदू संगठनों ने मंदसौर में मस्जिद के सामने हनुमान 40 का पाठ शुरू कर दिया। जो मुस्लिम समुदाय के लोगों को रास नहीं आया और फिर से पत्थर बाजी की। इस बार हिंदू संगठनों ने बदला लेने के लिए मन्सौर की मस्जिद में तोड़ फोड़ शुरू कर दी, मस्जिद पर से जबरंज हंडे उतार दिये, इसके बाद इलाके में तनाव की स्थिती पैदा हो गई, मौके पर भारी संख्या में पुलिस बल तैनात कर दिया ग झाल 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 झाल